चुनाव चाहे कर्नाटक का हो, उसके बाद मध्य प्रदेश, राजस्थान और चाहे छत्तीसगढ़ का हो, और उसके बाद सबसे बड़ा चुनाव 2024 का चुनाव। एक एक चुनाव और एक एक चुनाव के अंदर जीत, और अब 2024 से पहले कोई पार्टी कोई गुंजाइश छोड़ना नहीं चाहती है, और इसीलिए कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ हर तरीके से हर पार्टी की तैयारी चल रही है, चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो कांग्रेस हो। और चुनाव जीतने के लिए सबसे जरूरी चीज है सामने वाले के लिए, और चाहे कोई भी बाजी आप खेल रहे हो, बहुत जरूरी है कि आपका सामने वाला वो क्या पत्ते चलेगा, आपके सामने वाले के दिमाग में क्या चल रहा है। अगर ये पता चल जाए तो बाजी आधी अपनी तरफ हो जाती है। और इसीलिए बार-बार चुनाव से पहले बार-बार आरोप लगते हैं जासूसी के। अब कांग्रेस पार्टी ने जैसे और विपक्ष ने मिलकर के जैसे पेगासस को लेकर के बीजेपी के ऊपर जो आरोप लगाए और पेगासस को लेकर के लगातार जो विरोध हुआ और पेगासस को लेकर के जिस तरह से देश की संसद ठप हो गई थी, अब उसके बाद एक नया जासूसी सॉफ्टवेयर अब उसको लेकर के हंगामा है। 986 करोड़ रुपए का यह सॉफ्टवेयर खरीदने का आरोप या इस तरह के सॉफ्टवेयर के खरीदने की प्लानिंग वो बीजेपी कर रही है। इस प्रकार के आरोप कांग्रेस के द्वारा लगाए गए हैं। राष्ट्रीय स्तर पर इस मुद्दे को कांग्रेस ने उठाया है। बाकायदा कांग्रेस मुख्यालय से इसको लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और पवन खेड़ा सामने आए और पवन खेड़ा ने सामने आकर के बहुत कुछ कहा है। एक एक करके चीजों को समझिए और कैसे बीजेपी इस मुद्दे पर अभी तक करीब 24 घंटे बीत चुके हैं। बीजेपी के हैंडल पर भी मैंने जाकर के देखा, वहां पर क्या कुछ प्रतिक्रिया मिली या नहीं मिली वो भी मैं आपको बताऊं। लेकिन समझना जरूरी है कि क्या वाकई एक ही रास्ता बचा है, क्या वाकई वो सत्ता भी जासूसी चाहती है जिस सत्ता को कोई किसी प्रकार से चुनौती नहीं है, और वो सत्ता और उस सत्ता के शीर्ष नेतृत्व खुद इस बात को दावे के साथ में कहते हैं, डंके की चोट पर कहते हैं, नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हमें कोई दिक्कत नहीं है, 2024 का चुनाव हम जीत रहे हैं, हर कोई इस बात को मानता है। वहीं अमित शाह कहते हैं कि 50 साल तक राज करेंगे। तो क्या वाकई ऐसी पार्टी को भी कोई जासूसी कांड करवाने की जरूरत है? क्या वाकई कोई ऐसी जासूसी सॉफ्टवेयर ऐसी पार्टी को भी खरीदने की जरूरत है? वहीं कांग्रेस पार्टी इसको लेकर के कांग्रेस पार्टी इसको लेकर के कह रही है कि इनका तो जासूसी का पुराना इतिहास है। अगर पन्ने खंगालने शुरू करेंगे, अगर पन्ने पलटने शुरू करेंगे तो ऐसा ऐसे कालिख उड़ने लगेगी जो बहुत कुछ कह जाएगी। बहरहाल कांग्रेस ने इसको लेकर के बहुत कुछ कहा है। मैं कांग्रेस की तरफ से पवन खेड़ा ने जो कहा है, एक एक करके सारी चीज आपके सामने रखता हूं। और कांग्रेस कैसे कह रही कि नौ सौ छियासी करोड़ रुपए में जो है इन्होंने सॉफ्टवेयर खरीदा है। क्या कहा है देखिए आप, कांग्रेस की तरफ से ट्वीट हुआ है, पवन खेड़ा की जो बयान है उसको ट्वीट किया है। पेगासस पर जब बदनाम हो गया तो मिनिमम गवर्नेंस मैक्सिमम सर्वेलेंस वाली सरकार नया स्पाईवेयर सॉफ्ट मार्केट में लेकर के आई है। यह नया स्पाईवेयर पेगासस का विकल्प है और कॉग्नाइट स्पाईवेयर को खरीदने में हमारा आपका नौ सौ छियासी करोड़ रुपए खर्च होगा। तो कांग्रेस कह रही है कि इसके लिए बाकायदा फाइल तैयार की जा रही है, नौ सौ छियासी करोड़ रुपए का इसकी कीमत होगी और नौ सौ छियासी करोड़ रुपए में इसको खरीदा जाएगा। आप जरा इसको देखिए और उसके बाद में मैं एक और जो है बयान आपको दिखाऊंगा और उसके बाद बीजेपी की बात करेंगे।
पेगासस जब बहुत बदनाम हो गया तो जो मिनिमम गवर्नेंस मैक्सिमम सर्वेलेंस वाली सरकार है, ये अब नया स्पाईवेयर मार्केट में ढूंढ रही है। और आरएफपी भी इन्होंने निकाला हुआ है एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट ने। कॉग्नाइट स्पाईवेयर उपकरण खरीदा गया है जो पेगासस का विकल्प है, इस देश में अभी लाया जा रहा है। और पेगासस की जो प्रणाली है उसकी तुलना में इसका प्रोफाइल इतना हाई प्रोफाइल नहीं है कि जिसके बारे में बहुत चर्चा हो गई हो देश में या विश्व में। लेकिन जो अमेरिकन लॉ फर्म है एक, मैं आपको ये भेज भी रहा हूं, जो उनका कोट है कॉग्नाइट के विषय में, वो मैं पढ़ के आपको जरा जरा सुनाना चाहता हूं कि वो कॉग्नाइट को वो क्या परिभाषा इन्होंने दी है। कॉग्नाइट ने नियमित रूप से दुनिया भर के पत्रकारों, सबसे पहले आप ही लोगों का नाम आ रहा है, हम तो बाद में आएंगे, असंतुष्टों, सत्तावादी शासन के आलोचकों, विपक्ष के परिवारों और मानवाधिकार कार्यकर्ताओं को उनकी जानकारी के बिना निशाना बनाया और इन लोगों से जानकारी हासिल करने के लिए हेरफेर करके या उनके उपकरणों और खातों से समझौता करके उनके बारे में खुफिया जानकारी एकत्रित की। ये जो साहब नया उपकरण खरीद रहे हैं, स्पाईवेयर खरीद रहे हैं, उसके बारे में अमेरिकन लॉ सेंटर एक लॉ कंपनी है, वो क्या कहती है मैंने आपको पढ़ के सुनाया। 120 मिलियन यानी कि 986 करोड़ का इस पर सार्वजनिक धन खर्च होगा। मेरा और आपका 986 करोड़ खर्च होगा इस स्पाईवेयर को खरीदने में और इसका उपयोग करने में, क्योंकि उसमें कुछ लोगों को ट्रेनिंग भी देनी पड़ती होगी मुझे लगता है। हालांकि ये लोग तो शाह और शहंशाह तो बड़े ट्रेंड हैं।
यहां पर कांग्रेस सीधे तौर पर कह रही है कि दो जासूस, कांग्रेस की तरफ से ट्वीट किया गया है, इस देश के जो दो जासूस हैं उन्हें किसी पर भरोसा नहीं है, इसीलिए ये हमारे और आप जैसे करदाताओं का करोड़ों रुपया जासूसी सॉफ्टवेयर में खरीदने में लगा रहे हैं। ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि शहंशाह को डर है कि कहीं उनका झूठ का खोखला महल हमारे एक सच से गिर ना जाए। वहीं पर कांग्रेस की तरफ से दूसरा ट्वीट आप देखिए, हमारे सवाल हैं। अब इन्होंने तीन सवाल पूछे हैं, ये मैं आपको दिखाता हूं। तीन सवाल पूछे हैं, क्या कोग्नाइट से कुछ संचार उपकरण खरीदे गए हैं? अगर हां तो किस मंत्रालय ने खरीदे हैं, कितना खर्च हुआ है? दूसरा सवाल है, क्या नए स्पाईवेयर को अंतिम रूप देने का विचार है? तीसरा सवाल है कि क्या किसी मंत्रालय ने रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल जारी किया है? यदि हां तो वह कौन सा मंत्रालय है? यह सवाल जो है सीधे पॉइंटेड सवाल कांग्रेस ने पूछे हैं। जरा देखिए और फिर इसके बाद बीजेपी की बात करते हैं।
हम यह जानना चाहते हैं, सरकार से पूछ रहे हैं कि क्या कॉग्नाइट से कुछ संचार उपकरण आप लोगों ने खरीदे हैं? खरीदे हैं तो किस मंत्रालय द्वारा खरीदे गए हैं, उस पर कितना खर्च आया है? और इसी संदर्भ में, इसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए क्या एक नए स्पाईवेयर को आप अंतिम रूप देने के लिए विचार विमर्श कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो किस स्तर पर कर रहे हैं? और खास तौर पे ऐसा स्पाईवेयर जिसकी जानकारी अभी सार्वजनिक क्षेत्र में कम है। और रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल आरएफपी क्या इशू कर दिया है किसी मंत्रालय ने? अगर हां तो वो कौन सा मंत्रालय है? स्पाईवेयर की रेस में अलग-अलग दो-तीन कंपनियां हैं जो जानकारी मीडिया से ही माध्यम के माध्यम से ही मिली है, लेकिन जो कॉग्नाइट है इसको मेटा द्वारा व्यापक दुरुपयोग पाए जाने के बाद नॉर्वे के सॉवरेन वेल्थ फंड द्वारा इसके स्टॉक को डंप कर दिया गया।
कांग्रेस ने यहां पर बड़े सनसनीखेज आरोप लगाए। नौ सौ छियासी करोड़ रुपए से एक सॉफ्टवेयर खरीदने की तैयारी हो रही है, यह आरोप लगाए। दूसरी तरफ एक बैकग्राउंड इसका यह भी है कि पेगासस के नाम पर बड़ा हंगामा हुआ था और अब दूसरी बार वही सेम मुद्दा सामने आया है। तो क्या बीजेपी की इस पर प्रतिक्रिया सामने आनी चाहिए थी, या बीजेपी को लगता है कि नहीं ये तो इतना बेफिजूल का मुद्दा है कि इस पर क्या ही बात करनी? आप खुद तय करिए। मैं बीजेपी, मैंने बीजेपी के ट्विटर हैंडल को खंगाला और उसमें कांग्रेस की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर के कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखी। अगर प्रतिक्रिया दिखी तो गुलाम नबी आजाद साहब को लेकर के दिखी। अब देखिए, बीजेपी को ऐसा लगता है कि गुलाम नबी आजाद में ज्यादा दिलचस्पी है, बजाय इसके कि उनके ऊपर पॉइंटेड तीन सवाल रख करके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। नौ सौ छियासी करोड़ रुपए का एक सॉफ्टवेयर, स्पाई सॉफ्टवेयर खरीदने की बात जो है उनके ऊपर आरोप लगा है, उसके बावजूद गुलाम नबी आजाद में दिलचस्पी है। ये ट्वीट आप देखिए, बीजेपी की तरफ से ट्वीट करके कहा गया है, गुलाम नबी आजाद जी ने, देखिए तवज्जो पूरी है, पूरी इज्जत बख्शी जा रही है। गुलाम नबी आजाद जी ने बहुत ही गंभीर आरोप लगाया है कि राहुल गांधी जी जब भी विदेश दौरे पर जाते हैं तो कई अवांछित व्यापारियों से मिलते हैं। अब देश जानना चाहता है कि कौन से, कौन है ये अवांछित अपराधी, अवांछित व्यापारी। इस पर जो है कल विस्तार से मैंने आपको बताया कि कैसे जो है वो गुलाम नबी आजाद कह रहे हैं कि मैं दसों ऐसे उदाहरण दे सकता हूं कि कैसे जो है राहुल गांधी जब विदेश जाते हैं तो कुछ ऐसे अनवांटेड जो हैं व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, उनके साथ में इनके रिश्ते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं। उस बात को लेकर के बीजेपी की तरफ से पूर्व कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन कांग्रेस ने जो आरोप लगाए हैं उस पर अभी मौन है। अभी मौन कब टूटेगा और ये मुद्दा क्या कांग्रेस ने कोई प्लान जो है वो हो रहा था और पहले से कहीं से जानकारी मिल गई और वो प्लान एग्जीक्यूट हो पाता उससे पहले ही जो है उसमें तीर मार दिया, ये खत्म हो जाएगा या फिर कोई बड़ा जो है जैसे पेगासस को लेकर के विरोध हुआ था वैसे ही कोई विरोध जो है वो देखने को मिलेगा। और क्या वाकई जब हम अपने आप को कहते हैं, छाती पीट करके डंके की चोट पर अपने आप को कहते हैं कि हम दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश हैं, वैसे में सत्ता के ऊपर अगर जासूसी के आरोप लगे, जासूसी सॉफ्टवेयर खरीदने के आरोप लगे, तो क्या जवाब बनता है या नहीं बनता है? आप खुद बताइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसी कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।